तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा पावन कथा कहों जो संतों मुनियों ने कही आखों से देखी शाशवत थी कानों ने सुनी ग्रंतों में भेद है छुपालो खोलती हूँ मैं इसका है क्या महातम लो बोलती हूँ मैं पावन वो हो गया है कथा जिसने भी सुनी मावैशनों से शर्ती हमने देखी ही नहीं सुन लो लगा के ध्यान क्या है पूरी ये कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा सुन लो इस धरा पे कई भक्त हुए हैं सारे जहाने आके जिन के चरन छुए हैं ध्यानों से नंद लाल और भोला भगत हुए बदरी भगत से प्रेमी नीमी ऐसे ही हुए उन में से एक शीधर भक्तों में शिष्ठ था मा के लगन में खोया था उसे मा से पेम था मैया ने जिन को चरन से अपने लगा लिया तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा श्रीधर भी ऐसा भक्त था आओ कथा सुनों गुन ऐसे उसमें भक्ति के सुन लो के तुम गुन मा को मनाई बिन कभी भोजन नहीं करता जैवैश्नों मा का नाम सदा मन में सिमरता भक्ति को उसकी देख के जलते थे सारी लोग देते थे ताने उसको वो तो कर रहा है ढौंग भक्ति थी उसकी सची ये तो मा को था पता तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा सब नगरिवा से जलते परीवार भी जलता लेकिन गुजारा उसका मा की किरपा से चलता पत्मी बड़ी सुशील थी जो देती उसका सार अरधांग नी थी प्यारी सदा रखती उसकी बार फिर एक दिवसे साथा भारी जगड़ा बढ़ गया घर वालों की सुनिता ने वो तो घर से चल दिया वो चल पड़ा ले नाम अब तो वैश्नों मातिका तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा ली मा की प्रतिमा हाथ में वो बढ़ता ही गया वो सच्चे मन से मा को नमन करता ही गया जा करके जंगलों में बनाया था उस निगर सच्चा था भरोसा उस अब वैश्नों माति पर किस तरहा चलता गुजारा वो जानता नहीं शक्ति वो मा की वो तो सदा दिल से मानता वो दिल से सुनाता था मा को अपनी सब व्यथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा चारा नहीं था दूजा वो तो भिख्षा मांगता भोजन या अन्न पाके वो परिवार पालता निर्धन को सदा रहते हैं रोटी के भी लाले लेकिन उसे विश्वास दाती उसको समहाले श्रीधर भगत के नाम से प्रसिध वो हुआ कहने लगे थे लोग दर्स मा कथा हुआ क्योंकि वो भगवती को देता दिल से था सदा तुमको सुना रही हुमा वैश्न की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्न की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्न की कथा मैया व्यथा थी उसकी देखो पल में थी हरती वो मांगने से पहले उसकी जोली को भरती एक दिन स्वपन में दर्स उसने मा कहे पाया वो खुश हुआ था इतना कुछ भी समझना आया होता नहीं था उसको अपनी आखों के विश्वास की कैसे आ गई है दाती आज उसकी पास कह सका ना वो तो कैसे हो गई किरपा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तब मन में उसके आया मैं भंडारा कराऊं संतों को पंडितों को बुला भोज कराऊं खुद भूका रहके वो तो अन जोडता रहा आता और दाल के लिए वो दोडता रहा मैया ने देखा दीन इतना विवश हो रहा तब हाले उसका मैया से वो देखा ना गया तब माने फिर से भगत को दर्स है दिया तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तब उसको माने बोला मुझे पी रखना तु विश्वास पल में करूंगी बेटा तेरे मन की पूरी आस ब्राम्हन सहित ये नगर तेरा भोज खाएगा ना कमी आने दूंगी ना तु दुख उठाएगा जब सुन ली ऐसे बात वो निश्चिन्त हो गया मा के भरो से वो तो सुख की नेंद सो गया आया जी दो दिन बाद दिवस फिर वो भोज का तुमको सुना रही हु मा वैश्नों की कथा देखो जी आस उसने मास ऐसी लगाई शती के रूप में दया फिर मान दिखाई सब भर दिये भंडार अन के अंबे मात ने भव्य हुआ वो भोज खुशिया सब ने थी पाई मा का कमाल थाना अन्न खतम होता था अधभुत करिश्मा ऐसा ही कटरे ने देखा था सानी नहीं था कोई मेरी वैश्नों मात का तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा मा की परम क्रिपावो ऐसे भक्त ने पाई कन्या के रूप में थी वहां मैया जी आई देखा तशिधर ने छविको हो गया विश्वास मैया ने रखी थी सुनो जी आके उसकी लाद तब देखो गण थे आए वहां भैरोनाथ के देखा जो देवे कन्या को अचंभा है हुआ पहुचे वो भैरोनाथ को सबसार था कहा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तब सुन गणों की बात आये भैरोनाथ जी देखा जो भवे भोज ना समझे वो बात जी जब देखा उन्हें भक्त ने शत शत किया प्रणाम श्रीधर ने कहा भोजन ग्रहन करे श्रीमान भैरोने कहा मुझको नहीं भोग भाएगा जामद रमा से लाओ तब ही चैन आएगा मैया ने देखा भैरो को तो ग्यात सब हुआ तुमको सुना रही हुमा वैशन की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशन की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशन की कथा श्रीधर ने तब मना किया शमा मांग कर लेकिन ही किया भैरोन था सब ही जान कर भैरोन भव्य भोज में जो कन्या को देखा मोहित हुआ वो मां पे गंदी द्रिष्टी से देखा मैया थी जानी जानी सब ही जानी लिया था तब भागी मां वहां से भैरोनात देखता भैरों भी भागा पीछे वो तो अब नहीं रुका तुमको सुना रहि हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा भागा वो पापी मा के पीछे मा भी भागती त्रिशना विशय की ऐसी थी भैरों में जागती तब मा ने त्रिकुट पर्वत पेवास था किया पहुचा वहां भी भैरों सब जान था लिया इतने में बन के रक्षक हनुमान आ गए मैया के प्राण में थे जैसे प्रान आ गए बोले वो गरज कर तुम्हारे साथ हूं मैं मा तुमको सुना रही हूं मा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हूं मा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हूं मा वैश्नों की कथा तब युत को ललिकारा आके हनुमान नी बड़ी क्योध से था देखा उन्हें भैरो नाथ ने गर जा था तब ही भैरो ले हाथ में तलवार लेके गदा खड़े थे बजरंगी भी तैयार दोनों ने की ये वार वो आपस में भिड़ गए कैसा था युद्ध भयंकर दो वीर लड़ रहे मा देखती थी भीशन कैसा वो युद्ध था तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा ऐसी चिड़ी लड़ाई हल न कोई निकलता हलका था कभी भारी पलड़ा ऐसा जो पड़ता मा चुप गई गोफा में था खुद को बचाया नौ मा से छुपी थी वो गर्भ जून कहाया जब हल न निकला युद्ध का क्या बात थी न्यारी सुनो जी गर्भ जून बना आद कवारी है आज भी कहाता सिद्ध पीठ मात का तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशलो की कथा तब ही रिशी एक आये आके युठ को रोका तब कोध में थि गर्ज भैरोनाथ को टोका जिस कन्या के तुझे चाहा है वो दुरगा रूप है वो तेरी हो जाएगी सुन ले ये जूठ है फिर भी न माना पापी वो तो मद में था फूला जग दंबा के स्वरूप को वो मन सिथा भूला जाने वो कैसा भूत उसके सिरसवार था तुमको सुना रही हुमा वैशलो की कथा जब यूत ना रुका तो मा का रोश था जागा विक्राल रूप भक्त तब मान था लिया काली का रूप धारा दिया भैरो को ललकार भैरो भी देखता था डर के देवी की हुंकार आपस में छिड गया था देखो युद भैंकर भैरो का चला दावन तब देवी से लड़कर माने लड़ा जो युद उसे देख वो डरा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा मा क्रोध में थी गरजी भैरो पी किया है वार ना शस्त्र काम आये पापी वो गया है हार चरनों में वो तो गिर के देखो शमा मांगता वो त्रा ही माम बोल के है नीर बहाता गलती का उसने जब किया था मां से पश्चा था जो द्रिष्टी ऐसी डाली मुझसे है हुआ मापा हे देवी मुझको कर दो शमा विंती वो करता तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा उसी मान शमा कर दिया उसको दिया वरदान मेरे नाम के ही साथ में जन लेंगे तेरा नाम जिस मार्ग से गई मैं वही धाम बनेगा उसमें से एक धाम भैरो घाटी भी होगा गर कर के दरस घाटी में जो कोई न जाए आजोरी होगी यातरा वो सुख न पाएगा उस पापी को भी दे के शरन पार कर दिया तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा भैरों से युद्ध करके हनूमत को लगी प्यास देखा न गया मा से रक्षक मेरा उदास तब तीर मारा धरा पे गंगा को बहाया पावन है वही धाम बान गंगा का हाया जिस रहा पे चली माता वहा पैर बन गए मा चरन पादुका का बना मंदिर वहा कट रास है प्रारंभ ये वैशनों की आत्रा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा पहला जो दरस होता है वो कौल कंदोली जहां बान गंगा बहती है भक तो ये निराली वो चरन पादुका और आदिकवारी बसती है सभी धामों मिमा महिमा है न्यारी मैया का दरस करने जो भी भक्त है जाते भजनों को गाते चलते और जैकारे लगाते जै माता दी सब बोलत दाती सुने सदा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्नों की कथा सांजी छत पे भक्त जो थकान मिटाते वो हाथी मथ्था का वहाँ पे दर्स है पाते फिर शुरू होती यात्रा है मा के भवन की चौदा ही कोस में बनी है सीमा धाम की सब बोल के जैकार देखो धाम को जाते मैया से देखो जोलिया पल में हैं भराते ऐसा है नाम मात का जो सब को तारता तुमको सुना रही हुमा वैश्न की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्न की कथा तुमको सुना रही हुमा वैश्न की कथा बैठी है भवन पे वहाजी तीन प इंडियां व्हा लक्ष्मीकाली साथ में है सरस्वतीमा वैश्न की का वहाजा जो यात्रा को जाए इनका दरस पाएगा किस्मत का ताला उसका पल में खुल ही जाएगा भत्तो करो जी मिल के माँ वैशनों के दर्शन सुक से भरेंगी माँ तुम्हे और महकेगा जीवन हर धाम की कणकण में छुपा नाम मात का तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुम भूल नहीं जाना भत्तो भैरों के दर्शन जिसको लगाया मान शरन बदला था जीवन मैया की अगुवाई करे वीर हनुमान और साथ में रहते हैं मेरे भैरों जी भलिवार दोनों ही परम सेवक मैया की कहातें पाते हैं सुख जो दोनों को ही शीश नवातें दोनों ही ये महान बड़े रहती संग सदा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा मा गोरा का ही रूप में या वैशनों कहाई मा पापियों को मारे है भक्तों की सहाई जो सात विखो के करेगा दाति का पूजन मैया करे किरपा सदा और वदलेगा जीवन शिव के वरण के हे तुकीनी घोर तपस्या ब्रम्हा विशनों शिव ने इनको नमन है किया संसार इनके चरनों को मन से पूजिता तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुनली तुमने भक्तों मैया वैशनों की कथा भक्तों को उबारा सदा माने करम किया जब भी हुई संसार में है धर्म की हानी बढ़ते हैं असर पापी और दुष्ट अज्यानी तब ही अनिको रूपों मिमाली ना है अवतार संतों को बचाया है मैया ने की असनहार दुष्टों के लिए काल है तब नाम मात का तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा मा वैशनों की कथा जो भी ध्यान से सुनता मा किर्पा द्रिष्टी डाले सारा काम है बनता संतों ने और भक्तों ने मही मा मा की जो गाई दीपक ने लिखी और दिव्य शक्ती ने गाई निगुरा हूँ मैं अज्यानी हूँ क्या और मैं लिखूं मैया जी मैं तो आपको शत्षत नमन करूं किर्पा है बरसि मा की मुझ पे लिख दिये कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा जिसको सुन के कटते दुखड मिटती है व्यथा तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा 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 तुमको सुना रही हुमा वैशनों की कथा